दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो उन लड़कों और लड़कियों के लिए है जो प्रेम विवाह करना चाहते हैं, जो अपने घर वालों को लव मैरिस के लिए मनाना चाहते हैं दोस्तों, क्या आप भी उन लोगों में से हैं? आप अपनी मनपसंद शादी करना चाहते हैं? क्या आप अपनी मनपसंद शादी के लिए परिशान हैं? क्या आपके घर वाले आपकी पसंद की लड़की या फिर लड़के से आपकी शादी करवाने से मना कर रहे हैं? क्या आप आपकी बात सुनना ही नहीं चाहते, आप किसी से प्यार करते हैं और इसी के साथ हमना जीवन भी टाना चाहते हैं, लेकिन घरवाले उसके लिए मना कर रही हैं, ऐसे में आपको घरवालों को मनाने के टोटके और सरल उपाय करने की जरूरत है, जो आज मैं अपनी इस वीडिय के बताउंगे जिनकी मद्दे से आप अपने घरवालों को राजी कर सकते हैं दोस्तों जिस लड़की या लड़की में आपका साथ देना है वो हर मुश्यकिल के साथ आपके साथ खड़ा है जिसने आपको छोड़ कर जाना है वो कोई ना कोई बहाना बनाकर आपको अकेला छोड़कर चला जाएगा जब आप किसी को पसंदि करते हैं तब आप उसको पाने के लिए बहुत कोशिशे करते हैं वह काम भी कर लेते हैं जो आपने कभी किया भी ना हो ऐसे में आपको माबाप साथ दें तो हर मुश्किल असान हो जाती है इसके विपरित अगर घरवाले ही आपके खिलाफ हो तो आपकी मुश्किलों को बढ़ाना लाजमी होता है अगर आपका कोई बॉर्फरेंड या गॉर्फरेंड है उसके साथ आप शादी करना चाहते हैं लेकिन ऐसे मुश्किलों के चलते घरवाले मना कर रही हैं अगर आपने किसी को सच्चा प्यार करते हैं या फिर आपने सच्चा प्यार किया है तो आप अपने कैसे ना कैसे करके अपने घरवालों को शादी के लिए मना सकते हैं जोस्तो इस वीडियो में आज मैं आपके लिए इतने असान से उपाई लेकर आई हूँ जिने अपनाने से आपके घरवाले आपकी लव मैनिस के लिए जरूर मान चाहेंगे आपको प्रेम विवाहा करने के लिए यह उपाई सरल है असरदार भी है इस प्रियोग में आपको पसंदीदा लड़की या फिर लड़के की तस्वीर सफेद कागज पर बनानी है लड़कों को अलग-いलग रंगों से लड़कियों की तश्वीर बनानी है और लड़कियों को लाल रंग से अपने बॉयफरैंड गुल्फरैंड की तश्वीर को बनानी है इस طور हैं के प्रेम विवाहा के लिए तोड़के तीन महीने तक अलागातार करने हैं कई बार लाग कोशिश करने पर भी लड़की की शादी नहीं हो पाती या प्रेम विवाहा में अटचने खड़े हो जैती है ऐसे में प्रेम विवाह के उपाए और अगर यह है उपाय या पुरी शद्द और विश्वास के साथ करेंगे तो आपके लव मैरे ज़रूर होगी और आपके घर वाले भी आपके प्रेम विवाह के लिए मान जाएंगे दोस्तो हमारा दूसरा उपाय है रविवार के दिन एक पीला कपड़ा ले इस कपड़े में 7 गाठे हल्दी की 7 सुपारिया 7 पीले फूल 70 सैंटिमेटर पीला कपड़ा 70 ग्राम चैनी की डाल इसके लावा 7 पीले सिख्के और एक पंद्रया कयंतर भी ले इन सब के साथ माता पारवती की पूजा करे इन सारी वस्तों को 40 दिन तक घर में ही रहने दे ये पाई आपके विवाहा की मारक की सारी बाधाओं को दूर करेगा और आपकी जल्दी शादी होने में आ रहे वी संकेत नजर आने लगेंगे और बाधाएं खतम हो जाएंगे दोस्तों प्रेम विवाहा में सफलता के लिए लड़की को गुरुवार का वरत रखना चाहिए जो काफी लाबदायक होता है इस दिन पीले रंग के कोई भी वस्तुदान नहीं करनी चाहिए इस दिन ना सोए ऐसा करने से आपकी लव मैरी जरूर होगी दोस्तों उमीद करती हूँ आपको ये टोटके उपाइप प्रसंद आये हूँ तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर जुरूर करना और हमारे यूट्यूब चैनल लव एस्टरलोजी देवदर्शन को सब्सक्राइब करना धन्यवाद दोस्तों